नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। आज मैं आपके सामने A S C R O A R O के लिए कंप्यूटर के क्वेश्चंस कहां से आएंगे कि लास्ट टाइम में आपके पास जो इस समय बचा हुआ, क्योंकि बारह तारीख से आपका आर ओ का एग्ज़ाम स्टार्ट है और चौदह को से आपसे ए आर ओ का स्टार्ट है, तो इतने समय में आप कैसे उन उन पॉइंट को रिवीजन करें, क्या क्या महत्वपूर्ण है वो मैं आपको बताने आया हूँ। तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा, एक कंप्यूटर की स्ट्रेटजी है, क्योंकि कंप्यूटर के क्वेश्चंस दो सौ में से ऑलमोस्ट आपके अठारह से बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने? अठारह से बीस मैं एक कह सकता हूं, क्योंकि थोड़ा सा कंप्यूटर का रोल बढ़ रहा है, तो अठारह से बीस क्वेश्चन हो सकता है। तो किस पॉइंट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछेगा, बहुत डीप पढ़ना भी नहीं है आपको कि बहुत चीज़ें आप पढ़ डालो वहाँ से क्वेश्चन ही ना आए। बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं वो आपको पता होना चाहिए। वो टॉपिक मैं आपको बता दे रहा हूँ, उससे रिलेटेड मैंने कम से कम पंद्रह सोलह तो वीडियो एम सी क्यू के डाले हैं। वो शुरू से आप M C Q पाँच सौ प्लस एम सी क्यू प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, पाँच सौ प्लस एम सी क्यू के नाम से कंप्यूटर की प्लेलिस्ट बनी होगी, जो मैंने ए एस आई के लिए कराया था वो आपके लिए भी अच्छी साबित होगी। और वहाँ से सभी के क्या नाम है, आप लोग वीडियो देख लेना, उसकी पी डी एफ मैं ग्रुप में डलवा दूंगा और आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा तो पूरी पी डी एफ आपको मिल जाएगी। तो वहाँ से आप रिवाइज कर सकते हो पूरी चीज़ों को। लास्ट टाइम में कोई थियोरेटिकली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। किन टॉपिक को बहुत अच्छे से देखना है, किनका रिवीजन बहुत जल्दी क्विकली कर लेना है, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ कंप्यूटर में। तो वो ध्यान रखो कि अब कंप्यूटर में आपको पढ़ना क्या है। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर और जनरेशन। जनरेशन से कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है एक दो, और यहां से तो दो क्वेश्चन आपसे पूछ ही देगा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर से। जैसे मान लो कंट्रोल यूनिट से क्वेश्चन हो गया, ए एल यू से हो गया, सी पी यू से कोई क्वेश्चन बना, ठीक है, या बसेस से क्वेश्चन बनते हैं, डेटा बस क्या होता है, एड्रेस बस क्या होता है। तो ये इन सब सब चीज़ों से जो क्वेश्चन बनेगा बेसिकली आपका स्ट्रक्चर से बोला जाएगा, जिसके आर्किटेक्चर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कंप्यूटर का आर्किटेक्चर की बात किया जाए तो यहां से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा, बेसिक सा एकदम जनरल क्वेश्चन, कैसे डाटा प्रोसेस होता है, ठीक है, डाटा प्रोसेसिंग के स्टेप पूछ सकता है कि डाटा प्रोसेसिंग के स्टेप क्या होते हैं। तो ये सब चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ऊपर ऊपर पढ़ लेना। फुल फॉर्म बहुत जरूरी है, कई पेपरों में हमने एनालाइज किया है कि ये आपके तीन से चार क्वेश्चन तक पूछे गए हैं, किसी किसी में दो पूछे गए हैं। तो ये भी ध्यान रखना है कि इसका रोल है और इसका रोल किन किन टॉपिक से है, आपके सभी टॉपिक से है, चाहे वो जितने भी मैंने बता रहा हूँ एम एस ऑफिस से, खासकर इसका आप चले जाओगे तो इंटरनेट से, बैंकिंग के फुल फॉर्म से और कुछ जनरल आपके इनपुट आउटपुट डिवाइसों से, किससे, इनपुट आउटपुट डिवाइस से भी फुल फॉर्म उठा के पूछ देता है। तो उन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। इनपुट आउटपुट के जितने भी फुल फॉर्म के हैं, एब्रीवेशन के हैं, मैंने पी डी एफ आपके टेलीग्राम पे डलवा दिया है। उसके बाद से इनपुट आउटपुट डिवाइस और मेमोरी से क्वेश्चन आता है। मेमोरी में जान लो आपको क्या पढ़ना है, रैम पढ़ना है कितने प्रकार का होता है, और रोम कितने प्रकार का होता है, पी रोम, ठीक है, ई पी रोम, ये सब आपका डबल ई पी रोम, तो ये सब आपके पढ़ने हैं। उसके बाद से फ्लैश ड्राइव क्या होता है, हार्ड डिस्क एच डी क्या होता है, इसमें एस एस टाइम क्या होता है, सीक टाइम क्या होता है, इन सबको ध्यान रखना। एस एस टाइम क्या होता है, सीक लेटेंसी टाइम क्या होता है, ये सब मैंने आपको बता रखा है। रैम कितने प्रकार के स्टेटिक होते हैं, डायनेमिक होते हैं। मेमोरी में खासकर यूनिट आपको याद रखना है, एक आपका आठ बिट किसके बराबर होता है, निबल किसको कहते हैं, टी बी क्या है, सबसे हाईएस्ट यूनिट क्या है, हार्ड डिस्क की मैक्सिमम पावर कितनी होती है। चाहे आपसे पूछे कि ऑप्टिकल जो डिस्क होता है, जो सी डी होता है, डी वी डी होता है, उनका आपसे पूछ ले, फ्लॉपी डिस्क कितने इंच का आता था, ठीक, डेढ़ इंच, वो वाले सब कुछ पूछ ले, तो जनरल इंफॉर्मेशन आपको याद होनी चाहिए। प्लस आपको मेमोरी, जो मेमोरी से क्वेश्चन ये बनता है जनरली इतने आपसे टाइप बनेगा। फिर हम एम एस ऑफिस सूट पे आ जाएंगे। तो एम एस ऑफिस सूट में आपको जनरली आपको क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है एक्सेल। एक्सेल के बेसिक फार्मूला आपको पढ़ना है, बेसिक फार्मूला, ठीक है, बेसिक फार्मूला पढ़ना है। फार्मूला कैसे स्टार्ट होता है, इस सिंबल से स्टार्ट होता है। उसके बाद से सेल में एड्रेस जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, वो सेल एड्रेस जैसे एब्सोल्यूट होता है, रिलेटिव होता है, ठीक है, मिक्स होता है, ये सब चीज़ों को थोड़ा आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। फॉर्मूला कैसे लगाते हैं, उसका आउटपुट क्या आएगा फॉर्मूले का, छोटा सा अगर कोई चीज़ है तो ये सब आपको एक्सेल में याद रखना है। उसके बाद से वर्ड की बात करें, एम एस वर्ड की, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की, तो इसमें आपको देखो इसके साथ साथ इसके शॉर्टकट की भी आपको याद रखना है। शॉर्टकट की ऑलमोस्ट सभी में सेम ही होते हैं, कुछ अलग अलग डिफरेंस होते हैं, जैसे फिल्टर का, फिल्टर लगाने के लिए, फ्रिज पैन का लगाने के लिए, तो ये एम एस वर्ड में शॉर्टकट की भी आपको याद रखना है। खासकर किस मेनू में, ठीक है, किस मेनू ऑप्शन में क्या क्या है, जैसे स्पेल चेक के लिए क्या है, कहाँ पे थ्रेसर कहाँ यूज होता है, जो आपके डिक्शनरी होती है वो किस ऑप्शन में होता है, तो किस मेनू में क्या क्या ऑप्शन होते हैं वो खासकर याद रखिए, ठीक है। जूम परसेंटेज क्या होता है, minimum maximum, by default font क्या होता है, ठीक है, उसकी साइज क्या होती है, तो ये फॉन्ट का फॉन्ट पैनल खोलने के लिए आपका शॉर्टकट की क्या होता है, ये आपको याद रखना। और यही सब चीज़ें आपको पी पी टी में याद रखना है कि जितने भी मेनू होते हैं उनमें उसके अंदर क्या होता है। खासकर हैंड आउट में, हैंड आउट में अगर आपको मैक्सिमम प्रिंट देना हो तो कितने स्लाइड्स होते हैं, तो नाइन स्लाइड होते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो एकदम जनरलाइज हर बार क्वेश्चन पूछता है वो आपको यहाँ से पी पी टी में कवर करना, मतलब पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। बाकी आपको मैं नहीं कहूँगा कि आप पढ़िए, एस एस पढ़िए, आउटलुक पढ़िए, ठीक है। आउटलुक ये जानिए कि आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट का एक मेल है जो आज बार ए एस आई में पूछा था, बच्चों ने जीमेल मार्क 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 के आंसर आ गए कि कौन सा माइक्रोसॉफ्ट का जीमेल ईमेल अकाउंट है, तो वो आउटलुक होगा ना कि जीमेल होगा। जीमेल गूगल का है, ठीक है। ये ऐसी गलतियां मत करिएगा, छोटा छोटा बेसिक चीजें क्लियर रखिएगा। इंटरनेट से बेसिक सी चीज आती है आपसे पूछता है ब्राउजर इसमें से कौन सा है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राउजर है, या आपसे पूछ जे असिस्टेंट होते हैं ना, जैसे गूगल असिस्टेंट होता है, एलेक्सा होता है, तो इसी तरह सभी के एप्पल का सीरी होता है, तो ऐसे क्वेश्चन आपके आते हैं। नेटवर्क में जनरली आपको I P address से पूछेगा, जो क्लासेस होते हैं I P address के ए बी सी डी और ई, इनमें से पहचानने के लिए आ जाएगा, या आपके I P I P V four I P V six का पूछ सकता है कितने बिट का होते हैं ये लोग, ठीक है। होस्ट नेट होस्ट एड्रेस कितना होता है, नेटवर्क एड्रेस किस कितने बिट का होता है सभी क्लास में, तो ये आपसे जनरली पूछ सकता है नेटवर्क से, या आपसे डिवाइसेस पूछ सकता है, नेटवर्क की डिवाइसेस कौन कौन सी हैं, ठीक है। तो वो आप लोग स्विचेस, हब, ठीक है, राउटर्स, ये याद रख लेना, और टोपोलॉजी याद रख लेना बस थोड़ी सी। तो ये जनरल आप लोग इतना पढ़ सो पढ़ लो नेटवर्क में। I P में मैंने बता दिया I P address क्या पढ़ना है। इंटरनेट में मेनली ब्राउजर पढ़ लो, शुरुआत कहाँ से हुई थी इसकी थोड़ी हिस्ट्री जान लो, हिस्ट्री जान लो। डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म हुआ, इससे इंटरनेट से रिलेटेड जितने भी फुल फॉर्म है, ठीक है, जैसे प्रोटोकॉल है कुछ यूज होते हैं प्रोटोकॉल, जैसे पी ओ पी है, ठीक है, एस एम टी पी है, एच टी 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 पी है, ठीक है, ये सब ऐसे एग्जाम आए हुए हैं क्वेश्चन, तो इन सब के बारे में आप जनरली पढ़ लो, इनका क्या है, फुल फॉर्म क्या है, यूज किसके लिए होते हैं, तो वो चीजें आपको थोड़ा सा यहाँ पर मदद करेंगी। ये इंटरनेट से चीजें हो गई, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ब्राउजर किसके कौन कौन से हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू की थोड़ी हिस्ट्री मान लो कि डब्ल्यू डब्ल्यू की खोज किसने किया, गूगल की खोज किसने किया, माइक्रोसॉफ्ट की खोज किसने किया, मतलब थोड़ा जो बेसिक चीजें हैं, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम है, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ना है तो पहला operating system, first operating system कौन सा था, इसको बनाने वाले कौन कौन से थे, माइक्रोसॉफ्ट का बैकग्राउंड क्या है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का, इसका हेड कौन है, इसकी ऑफिस कहाँ पे है, इसने क्या क्या प्रोडक्ट मार्केट में दिया है, ये सब थोड़ा आप ऊपरी ऊपरी नॉलेज रख सकते हो, ठीक है।
उसके बाद से नंबर सिस्टम से देखो जनरल क्वेश्चन आपसे पूछा है, यहां से देखो एम एस ऑफिस से कभी कभी सात से आठ क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। और यहां से मेमोरी इनपुट आउटपुट डिवाइस से भी चार से पांच क्वेश्चन आपसे बने ही बने हैं, ठीक है। इससे आपके दो क्वेश्चन बने हैं। नंबर सिस्टम से तीन से चार क्वेश्चन कई बार देखने को मिले हैं। तो नंबर सिस्टम को ध्यान रखना, नंबर सिस्टम में खासकर आपसे कन्वर्जन पूछ सकता है, ये ध्यान रखिएगा। नंबर सिस्टम में कन्वर्जन आपसे आएगा कि binary to decimal, decimal to binary, binary to decimal, ठीक है, डेसिमल टू बाइनरी, और ऐसे ही कई hexa to binary, binary to hexa, ये कन्वर्जन आपको देख लेना है थोड़ा सा। और उसके बस कन्वर्जन से ज़्यादा आएगा, या आपसे पूछ सकता है इसमें से कौन सा बाइनरी डिजिट है, कौन सा हेक्साडेसिमल डिजिट है, पहचानने के लिए पूछ सकता है, ठीक है। ये हो गया नंबर सिस्टम। और इसी में थोड़ा सा गेट के बारे में जान लेना, जो मैंने एंड और नैंड गेट आपको पढ़ाया है, तो इससे ही कुछ जनरल सा जनरल सा आ जाएगा। इसके नंबर सिस्टम के वीडियो यूट्यूब पे फ्री पड़े हैं, उसको देख लेना, उसमें मैंने ये भी जिक्र किया है, तो वो आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेगा वहां से। उसके बाद से लास्ट में शॉर्टकट की, भाई साहब ये ध्यान रखना, शॉर्टकट की आपके हर चैप्टर से, जैसे खासकर कहां से शॉर्टकट की आपके एम एस ऑफिस से बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, जनरल ऑपरेटिंग सिस्टम ओ एस से बन जाएंगे, कि जैसे आपका कई विंडोज़ खुले हैं तो उसको डायरेक्ट डेस्कटॉप लाना हो, विंडोज़ को मतलब मिनिमाइज करना हो तो उसके लिए क्या कौन सा शॉर्टकट की होते हैं, तो कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम के और कुछ आप एम एस ऑफिस के सूट के ऑपरेट शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। इनपुट आउटपुट जरूर डिवाइसेस में बहुत अच्छे से देख लेना कि एम आई सी आर क्या होता है, ओ सी आर क्या होता है, माउस कितने प्रकार से होते हैं, ऑप्टिकल माउस, लेज़र माउस, ये सब के बारे में ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। प्रिंटर प्रिंटर खासकर प्रिंटर में पढ़ लेना कि प्रिंटर कितने प्रकार का होता है, इम्पैक्ट, नॉन इम्पैक्ट, इम्पैक्ट में भी कई प्रकार के होते हैं, डॉट मैट्रिक्स होते हैं, चैन लीवर वाला होता है, ड्रम वाला होता है, तो वो सब आप थोड़ा एक बार इनपुट आउटपुट डिवाइस को अच्छे से देख लेना। प्लॉटर क्या होता है, उसका काम क्या होता है, ये सब चीज़ें आप ऊपर ही ऊपर ही एक बार रिवाइज मार लो जो आप पढ़े हो। इसके अलावा और कोई टॉपिक आपको छूना नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए, जनरल कौन से ब्राउजर आए हैं, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, कौन सा ओपन सोर्स होता है, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा आपका प्राइवेसी के साथ होता है, कौन से ब्राउजर होते हैं, कौन से सर्च इंजन होते हैं, खासकर कि सर्च इंजन के बारे में भी देख लेना कितने सर्च इंजन होते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपसे पूछ सकता है। तो ये आपके जनरल चीज़ें हैं, जनरल टॉपिक हैं जो आपको लास्ट टाइम में आप रिवाइज कर लेते हैं, तो जो आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन, मतलब अठारह से बीस क्वेश्चन आने वाले हैं, तो ऑलमोस्ट मैं ये कह सकता हूं कि पंद्रह प्लस आप लोग सही करोगे। पंद्रह प्लस निगेटिव मार्किंग नहीं है तो किसी किसी के अठारह भी हो सकते हैं, तो पंद्रह तो ऑलरेडी आप लोगों के होंगे ही। अगर आप बिना पढ़े जाओगे तो दस से बारह भी कर सकते हो, आसान आता, बहुत ज़्यादा टफ नहीं आता। अभी भी देखा गया ए एस आई का जो पेपर आया उसमें कंप्यूटर बहुत टफ नहीं पूछा था, जनरल चीज़ें पूछा था। तो I hope मैं ये समझ रहा हूँ कि आप लोगों को ये स्ट्रेटजी समझ में आई होगी। आप इन्हीं टॉपिकों को देखकर रिवाइज करके जाइएगा, बहुत ज़्यादा और नहीं फैलाना है क्योंकि आपका इसमें वेटेज इंग्लिश का है, उसकी स्ट्रेटेजी आपको बताई जाएगी, तो उसके हिसाब से आप उसको कवर करिएगा। रिवीजन क्लासेस जो है हमारी आज से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो रिवीजन क्लासेस के लिए आप लोग तैयार रहिए, इसमें आपको मैराथन क्लासेस भी मिलेंगी, रीजनिंग का जो पोर्शन है वो भी मैं बता दूंगा। कंप्यूटर ऑलमोस्ट मैंने कवर करा दिया, उससे बाहर नहीं आने वाला, तो कंप्यूटर आप लोग जाके देख लीजिएगा, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है। रीजनिंग मैं आपके लेवल का जरूर कराऊंगा, ठीक है। आज सात बजे रीजनिंग की क्लास है, प्रॉपर कब से होगी, लेकिन आज मैं सात बजे लेने वाला हूं, तो उसको आप लोग वहां से आज सात बजे आप मेरे से लाइव जुड़ सकते हैं। बाकी इंग्लिश की भी क्लासेस होंगी, सभी के शेड्यूल आपको जल्द ही टेलीग्राम पे उपलब्ध करा दिए जाएंगे। चलिए इसी के साथ मैं विदा लेता हूं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।